Welcome to onlyias। स्वागत है आप सभी लोगों का Prelim Booster News Discussion में। आज है 10 September 2021। तो आइए देख लेते हैं कि ऐसे कौन से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं जो आज हम कवर करने वाले हैं। हमारा first article fragile X syndrome के बारे में है, यानी कि एफ एक्स एस। 2017 में एक व्यक्ति जो ऑटिज्म से अफेक्टेड थे, उनका पहला डीएनए ब्लड टेस्ट किया गया। ध्यान दीजिएगा कि जब उनका ये ब्लड टेस्ट किया गया तो उनकी उम्र 40 वर्ष थी और इस डीएनए ब्लड टेस्ट में ये पाया गया कि उनको फ्रेजाइल एक्स सिंड्रोम की प्रॉब्लम है, मतलब वो इस टेस्ट में पॉजिटिव पाए गए। मतलब वो व्यक्ति इस समस्या से काफ़ी लंबे समय से ग्रसित था, लेकिन इसकी जानकारी नहीं थी। That shows कि फ्रेजाइल एक्स सिंड्रोम को लेकर अभी भी लोग बहुत ज़्यादा अवेयर नहीं हैं। इसको लेकर प्रॉपर ट्रेनिंग या डायग्नोज करने की भी सुविधा उपलब्ध नहीं है। एफ एक्स एस ये है क्या? It is a kind of genetic disorder, मतलब माता पिता से बच्चों को हो सकता है। कई तरीके की डेवलपमेंटल प्रॉब्लम होती हैं किसी भी ऐसे व्यक्ति को जो इससे प्रभावित होता है, जैसे सीखने की क्षमता में कमी आना और कॉग्निटिव इम्पेयरमेंट। ये कहीं ना कहीं आपको ऑटिज्म से मिलता जुलता मिलेगा, बट ये उससे डिफरेंट है। देखिए, कॉग्निटिव इम्पेयरमेंट का मतलब ये होता है कि आप चीज़ों को याद नहीं रख पाते, बार बार भूलते हैं। ये कई बार ऑटिज्म का एक कॉज बन जाता है। It is the leading inherited cause of autism in 4% of global population, मतलब जो भी ग्लोबल पॉपुलेशन है उसके 4% में ये ऑटिज्म का प्रॉब्लम बनता है, फ्रेजाइल एक्स सिंड्रोम। ये क्यों होता है? देखिए, हमारी बॉडी में एक जीन पाया जाता है F F M R one gene. इसमें अगर किसी वजह से कोई बदलाव हो गया तो ये कैपेबल नहीं रह जाता एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोटीन बनाने में। F M R one gene का काम ये है कि ये F M R P protein को क्रिएट करे। ये जो प्रोटीन होता है ये हमारे ब्रेन के डेवलपमेंट में बहुत ही की कंपोनेंट की तरह काम करता है, बहुत ही की रोल प्ले करता है। लेकिन अगर F M R one gene में किसी वजह से बदलाव आ जाए तो ये प्रोटीन बन नहीं पाता, ब्रेन डेवलप नहीं होता और फिर ये सारी जो कॉग्निटिव इंपेयरमेंट वाली प्रॉब्लम है वो आने लगती है। ये एक्चुअली में एक म्यूटेशन की वजह से होता है जिसे F R A x A नाम दिया गया है। अगर कोई माता ऐसी है जिसको ये समस्या है तो 50% चांस होता है कि जो उनका बच्चा होगा उसको म्यूटेटेड जीन मिल जाएंगे। जेनेटिक है, जैसा कि हमने पहले ही बोला। ज़्यादातर इसका प्रभाव मेल्स पे पड़ता है, पुरुष इससे ज़्यादा प्रभावी होते हैं महिलाओं की तुलना में। डिटेक्शन की बात करें तो एक बहुत ही सिंपल सा टूल तो यही होता है कि जल्दी से जल्दी डिटेक्शन करने के लिए हमें डीएनए टेस्ट करना पड़ता है। डीएनए टेस्ट लेट से हुआ तो लेट से जानकारी मिलेगी।
इनफैक्ट अगर कोई बच्चा ऑटिज्म का शिकार है तो हमें मैंडेटरली डीएनए टेस्ट करके ये वेरीफाई कर लेना चाहिए कि कहीं ये ऑटिज्म फ्रेजाइल एक्स सिंड्रोम की वजह से तो नहीं है, क्योंकि फिर सारे ट्रेट्स और ट्रीटमेंट का तरीका बदल जाएगा। सिम्टम्स की बात करें तो सीखने में समस्या आती है, व्यक्ति देर से बोलता है, बिहेवियर समटाइम्स एग्रेसिव हो जाता है, हाइपर एक्टिविटी दिखाता है, चीज़ों पर ध्यान नहीं दे पाता, और कोई भी अगर ऐसा व्यक्ति मिलता है जिसे वो नहीं जानता तो वो डरता है, वो सेंसेस से सारी चीज़ों को जल्दी प्रोसेस नहीं कर पाता। लाइक आप बहुत आसानी से सुगंध पहचान सकते हैं, चीज़ों को सुन सकते हैं, वो ऐसा नहीं कर पाता। और कई तरीके की प्रॉब्लम चलने वलने में भी हो जाती है समटाइम्स। ट्रीटमेंट की बात करें तो देखिए इसका इसका एज सच कोई क्योर नहीं है, लेकिन अगर शुरुआत में जानकारी मिल जाए तो थेरेपी वगैरह करके क्वालिटी ऑफ लाइफ को इंप्रूव किया जा सकता है। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल पीएलआई स्कीम के बारे में है टेक्सटाइल सेक्टर के लिए। देखिए पीएलआई स्कीम स्कीम हमने पहले भी डिस्कस किया हुआ है। यूनियन कैबिनेट ने अभी इस स्कीम को टेक्सटाइल सेक्टर के लिए अप्रूव किया है। इसका फुल फॉर्म है प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव। मैंने कई दफ़ा बताया है, एक बार फिर से आपको बता देता हूँ। सिंपल ये है कि आप जो एडिशनल प्रोडक्शन करेंगे उसमें सरकार इंसेंटिव देती है। लाइक आप 100 यूनिट प्रोडक्शन पहले से कर रहे थे जिसका आपका खर्चा 100 रुपए का था, फिर आपने 100 यूनिट प्रोडक्शन आपका और बढ़ा दिया, तो ये जो पहले वाला चल रहा था इसको भूल जाओ, इस पर सरकार कोई इंसेंटिव नहीं देगी, ये तो आपका पहले से ही चल रहा था। ये जो 100 आपने एडिशनल प्रोडक्शन स्टार्ट किया 100 यूनिट का, इसमें आपको 100 रुपये एक्स्ट्रा खर्च करने पड़ रहे हैं। तो ये जो 100 रुपये आप एक्स्ट्रा खर्च कर रहे हो ना, इस पर सरकार 4 रुपये से लेकर 12 रुपये तक इंसेंटिव दे देगी। डिपेंड करता है कि कौन सी स्कीम के तहत कौन सा प्रोडक्ट आ रहा है, उनका अपना क्लासिफिकेशन है। तो 4 रुपये से, मतलब सिंपली कहूँ तो 4% से 12% तक का इंसेंटिव मिल जाएगा जो आपका एडिशनल प्रोडक्शन पर एडिशनल एक्सपेंडिचर है। इससे आप सामान को सस्ता बेच सकते हैं, आपके पास नई यूनिट्स को खोलने के लिए पैसा होगा और आपका सामान कॉम्पिटिटिव बन सकता है मार्केट में। यही सारे फायदे होते हैं पीएलआई स्कीम के। इसका एक अच्छा फायदा होता है कि इससे इन्वेस्टमेंट अट्रैक्ट होता है। अगर इन्वेस्टर्स को पता है कि वो एडिशनल यूनिट में पैसा खर्च करेंगे तो स्वाभाविक सी बात है कि वो ज़्यादा पैसा लगा के बेहतर प्रोडक्शन की कोशिश करेंगे ताकि उन्हें इंसेंटिव मिल जाए। अभी जो ये है ये टेक्सटाइल प्रोडक्ट्स के लिए है, मैन मेड फाइबर जिसे शॉर्ट में एम एम एफ फैब्रिक कहा जाता है, गारमेंट्स या टेक्निकल टेक्सटाइल। टेक्निकल टेक्सटाइल ऐसे टेक्सटाइल को कहा जाता है जो डिफरेंट पर्पसेस से इस्तेमाल किए जाते हैं। लाइक अगर आप देखें तो जो फायर फाइटर्स होते हैं उनका सूट डिफरेंट होता है, जो टेक्नीशियंस होते हैं उनका सूट डिफरेंट होता है। तो ये जो अलग-अलग फील्ड में काम करने वाले लोगों के लिए अलग-अलग कपड़े बनाए जाते हैं उन्हें टेक्निकल टेक्सटाइल कहा जाता है। तो उसके लिए भी ये इंसेंटिव मिलेगा। जो इंडियन टेक्सटाइल है वो इंटरनेशनल मार्केट में इसकी वजह से ज़्यादा कॉम्पिटिटिव बनेगा। जैसे कि हम कह रहे थे, अब आपके पास ज़्यादा पैसे होंगे तो आप अपना सामान थोड़ा सस्ता कर सकते हैं क्योंकि प्रॉफिट मार्जिन आपको थोड़ा बहुत इस स्कीम के तहत मिल गया। इस स्कीम का ड्यूरेशन 5 सालों का होगा।
पीएलआई स्कीम जो भी टेक्सटाइल सेक्टर के लिए आई है उसके फायदे की बात करें या इसमें क्या बातें की गई हैं, तो देखिए इसमें पहली बात तो ये है कि कोई भी व्यक्ति जिसमें फर्म या इंडिविजुअल भी आ सकता है, अगर वो 300 करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट प्लांट, मशीनरी, इक्विपमेंट या सिविल वर्क में करना चाहता है, देखिए अगर आप ज़मीन ले रहे हैं या कोई बिल्डिंग वगैरह हायर कर रहे हैं तो उसका नहीं माना जाएगा। बाकी की चीज़ों में अगर आप वो पैसा खर्च कर रहे हैं जिसमें आप एम एम एफ फैब्रिक्स या गारमेंट्स प्रोड्यूस करने वाले हैं, टेक्निकल टेक्सटाइल बनाने वाले हैं, तो आप इस स्कीम का लाभ ले सकते हैं। ओवरऑल इन्वेस्टमेंट अगर 100 करोड़ का होने वाला है तो भी लाभ लिया जा सकता है। ऐसे सेक्टर्स को प्रायोरिटी दी जाएगी जो एस्पायरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स में, टीयर 3, टीयर 4 टाउन्स में या रूरल एरियाज में जो यूनिट्स लगाई गई हैं उन्हें प्राथमिकता दी जाएगी इस स्कीम के तहत। हमारा next article C two nine five aircraft के बारे में है। हाल ही में कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी ने 56 ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट को क्लियरेंस दे दिया है, मतलब हम इसे खरीदने वाले हैं। हम इसे खरीदेंगे एयरबस से। ये एक कंपनी है जो कि जर्मनी की है। हालांकि जो हम खरीदने वाले हैं ये सी टू नाइन्टी फाइव एयरक्राफ्ट, इसका प्रोडक्शन स्पेन में चल रहा है। कितना? 16 का, अभी देख लेंगे। तो इससे India में जैसे एयरफोर्सेस के जो ये एयरक्राफ्ट्स वगैरह होते हैं, सोल्जर्स को एक जगह से दूसरी जगह लेकर जाना होता है, तो जल्दी पहुंचाना और टफ टेरेन में आसानी से पहुंचा देने के लिए इन कैरियर्स का इस्तेमाल किया जाता है। सामान वगैरह भी ले जाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ये सेफ होंगे, हाईटेक होंगे, ज़्यादा कैपेसिटी वाले होंगे, तो बढ़िया काम होगा। इसके पहले India ट्रांसपोर्टेशन के लिए इस्तेमाल कर रहा है एवरो 748 प्लेन्स। ये काफ़ी पुराने हैं, ब्रिटिश ओरिजिन के ट्विन इंजन प्लेन्स हैं जिनका इस्तेमाल हम सामान को ढोने के लिए करते हैं। इसकी जो कैपेसिटी है वो 6 टन की है, लेकिन अब हमारे पास होगा C two ninety five M W. इसकी कैपेसिटी 5 से 10 टन के बीच में होगी और जो वर्तमान की टेक्नोलॉजीज हैं वो इससे लेस होगा। यहाँ पर आपको एक रियर रैंप डोर मिलेगा ताकि सामान को या फिर जो फोर्सेस हैं वो आसानी से कार्गो शिप में उतर सकें और चढ़ सकें। रियर मतलब पिछले हिस्से में, रैंप डोर मतलब एक रैंप नुमा प्लेटफॉर्म बना होता है, ये बिल्कुल जमीन से सट जाता है, व्हीकल्स आसानी से जा सकती हैं, सामान जा सकता है, ट्रूप्स जा सकते हैं, तो आसानी हो जाएगी। एयरबस डिफेंस एंड स्पेस, देखिए इसमें टोटल 56 एयरक्राफ्ट का पूरा प्लान है, जिसमें 16 तो ये जो एयरबस है वो हमें फ्लाई अवे कंडीशन में देगा, मतलब वो हमारे यहाँ आएगा और यूज होने लगेगा। बाकी के जो 40 हैं उन्हें Airbus defence and space Tata advance system limited के साथ मिलकर India में ही बनाएगा, मतलब ये मेक इन India इनिशिएटिव को भी इंसेंटिवाइज करेगा। तो ये बात आपने समझ ली। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल शेरपा के बारे में है। गवर्नमेंट ने अभी अपॉइंट किया है union minister for commerce and industry, जिनका नाम है पीयूष गोयल जी। ये जी ट्वेंटी मीट के लिए India की ओर से होंगे शेरपा। शेरपा का मतलब देखिए सामान्य भाषा में होता है रिप्रेजेंटेटिव, यानी कि प्रतिनिधि।
ये इसके पहले जो यूनियन मिनिस्टर हुआ करते थे सुरेश प्रभु, उनको रिप्लेस करेंगे। वैसे आपने ये शब्द एक डिफरेंट कॉन्टेक्स्ट में सुना होगा, अगर आप याद कर पा रहे हो तो एक्चुअली में नेपाली शेरपा लोग होते हैं जो लोग पर्वतारोहण करने के लिए एवरेस्ट या हिमालयन रीजन में जाते हैं, ये उनको गाइड की तरह असिस्ट करते हैं, मदद करते हैं। तो शेरपा जो शब्द है ये एक नेपालीज शब्द है, टर्म है। यहां पर इसका इस्तेमाल एक रिप्रेजेंटेटिव के तौर पे किया गया है। देखिए जी ट्वेंटी या फिर जी सेवन की जो मीट होती हैं उसमें दो तरीके से बातचीत की जाती है। यहां पर देखिए हम बात कर रहे हैं और भी जो वेरियस मीटिंग्स होती हैं, खैर हमें तो जी ट्वेंटी से काम है because ji seven में तो India है नहीं। तो जी ट्वेंटी मीट में दो ट्रैक पे बातचीत होती है, एक फाइनेंशियल ट्रैक पे बात होती है, यहाँ पर इकोनॉमिक इश्यूज डिस्कस किए जाते हैं, इसमें मेजरली पार्टिसिपेशन होता है फाइनेंस मिनिस्टर का और जो हमारे आरबीआई के गवर्नर हैं उनका। दूसरा पॉलिटिकल फ्रंट पे बात होती है, तो पॉलिटिकल फ्रंट पे बात करने के लिए India अपनी ओर से एक शेरपा अपॉइंट करते हैं। तो इस बार जो शेरपा अपॉइंट किए गए हैं वो यही पीयूष गोयल जी हैं। एक्चुअली में ये पर्सनल रिप्रेजेंटेटिव होते हैं कंट्री के लीडर के लिए जो इस समिट में उनके साथ पार्टिसिपेट करते हैं। ये कॉन्सेप्ट जी एट जब पहले हुआ करता था तो उसमें भी था, अभी ये जी सेवन है, जी ट्वेंटी या जो न्यूक्लियर सिक्योरिटी समिट्स होते हैं उसमें भी ये कॉन्सेप्ट होता है। ये निगोशिएट करते हैं, प्लानिंग वगैरह बनाते हैं, पॉलिटिकल फ्रंट पे बातचीत करते हैं। ये जो भी एजेंडा है उसे कोऑर्डिनेट करके उस पर कंसेंसस बिल्ड करने की कोशिश करते हैं। हाईएस्ट पॉलिटिकल लेवल पे बातचीत इनके द्वारा की जाती है। शेरपा कोई डिप्लोमेट हो सकते हैं या सीनियर गवर्नमेंट ऑफिशियल हो सकते हैं जिन्हें उस कंट्री के लीडर के द्वारा अपॉइंट किया जाता है। हमारा next article Asian development bank के बारे में है। India ने अभी एशियन डेवलपमेंट बैंक के साथ एक करार साइन किया है 112 मिलियन डॉलर लोन का, ताकि झारखंड जो हमारा है वहां पर वाटर सप्लाई इंफ्रा को बेहतर किया जा सके। अगर आप इस बैंक की बात करें तो ये एक रीजनल डेवलपमेंट बैंक है। 1966 में इसे बनाया गया था। फिलीपींस के मनीला में इसका हेडक्वार्टर है। यूनाइटेड नेशंस में इसे ऑब्जर्वर का स्टेटस दिया गया है। 68 मेंबर्स हैं। ये एशिया के इसमें सबसे ज़्यादा मेंबर हैं 49। चूंकि एशिया पे कॉन्सेंट्रेटेड है, बाकी के भी मेंबर्स बाहर से हैं, लेकिन मेजरली जो आपको मेंबर एशियन डेवलपमेंट बैंक में मिलेंगे वो एशिया से मिलेंगे, that's for sure. Asian development bank नाम ही है इसका। तो बैंक में देखिए United Nations Economic and Social Commission for Asia and Pacific, UN ESCAP के भी मेंबर आ सकते हैं। इसका नाम पहले हुआ करता था Economic Commission for Asia and Far East. खैर ये याद नहीं भी रहेगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। और जो नॉन रीजनल developed countries हैं वो भी इसका हिस्सा है, लाइक यूएस इसका हिस्सा है। इसको बनाने का जो मैकेनिज्म है, वोटिंग राइट कैसे देते हैं, तो बिल्कुल वर्ल्ड बैंक के मॉडल पे ये है, जितना पैसा दोगे उतना वोटिंग राइट मिलेगा, सिंपल सी बात है। तो आपका कंट्रीब्यूशन के हिसाब से आपको वोटिंग वेटेज मिलता है। तो पांच जो लार्जेस्ट शेयर होल्डर हैं उसमें यूएस सबसे आगे है 15.6% पे, चाइना 6.4%, India 6.3% और ऑस्ट्रेलिया 5.8%। तो यहाँ पे टोटल देखिए एक दो, तीन, चार कंट्रीज की हमने बात करी है, ठीक है। रोल वही है कि एशिया पैसिफिक रीजन में पॉवर्टी को खत्म करना, इंक्लूसिव इकोनॉमिक ग्रोथ को लेकर आना, ऐसी ग्रोथ जो Environment के हिसाब से भी सही हो और पूरे रीजन को इंटीग्रेट करती हो, आपस में जोड़ती हो। हमारा next article VG Somani committee के बारे में है। यूनियन गवर्नमेंट ने अभी हाल ही में एक कमेटी बनाई है जो कि नई नई दवाओं, कॉस्मेटिक्स और मेडिकल डिवाइसेस को लेकर कुछ नया जो लेजिस्लेशन आना है उस संबंध में रिकमेंडेशन देंगे। इस कमेटी को चेयर किया जा रहा है, हेड किया जा रहा है drug controller general of India VG Somani ji के द्वारा। मैंडेट यही है कि जैसे कानून बनेगा तो उसके पहले कंसल्टेशन वगैरह करना होता है, क्या ज़रूरी है क्या नहीं ज़रूरी है। तो प्री लेजिस्लेटिव कंसल्टेशन मतलब कानून बनने के पहले का कंसल्टेशन ये करेंगे आपस में मिलके, और जो अभी वर्तमान का कानून है drugs and cosmetics act of 1940 उसे एग्जामिन करेंगे। इसके पहले इस एक्ट को बदलने के लिए कई बार बिल्स आए हैं समय समय पे, ये उसको भी एग्जामिन करेंगे, उसमें क्या अच्छी बातें हैं, और फिर रिकमेंड करेंगे कि जो नया drugs and cosmetics and medical device bill है उसमें क्या मुख्य बातें होनी चाहिए। जो हमारा नेक्स्ट आर्टिकल है वो इंस्पायर अवार्ड मानक के बारे में है। ये इंस्पायर इनिशिएटिव के तहत दिया जाने वाला एक अवार्ड है। देखिए, इंस्पायर एक स्कीम हुआ करती है, इसका फुल फॉर्म है innovation in science pursuit for inspired research, inspire scheme. तो ये इसी का एक कंपोनेंट है। देखिए, ये इंस्पायर स्कीम का पूरा चार्ट है, बहुत नहीं डिटेल में जाते हैं। इसके तहत एक प्रोग्राम आता है सीड्स प्रोग्राम, और सीड्स प्रोग्राम में दो सब कंपोनेंट्स हैं, एक है यहाँ पर मानक अवार्ड और दूसरा है इंस्पायर इंटर्नशिप। तो हम जो बात कर रहे हैं वो यहाँ इंस्पायर अवार्ड मानक की बात कर रहे हैं। ये जो अवार्ड है ये स्टूडेंट्स को मोटिवेट करता है जिनकी उम्र 10 से 15 साल के बीच होती है, वो छठी से 10वीं क्लास के बीच में पढ़ रहे होते हैं, ताकि वो फ्यूचर के इनोवेटर बन सके। इसे एग्जीक्यूट किया जाता है department of science and tech के द्वारा, नेशनल इनोवेशन फाउंडेशन के साथ मिलकर। ये ऑटोनॉमस बॉडी है डीएसटी के तहत, department of science and tech के तहत। स्टूडेंट्स को इन्वाइट किया जाता है सभी गवर्नमेंट या प्राइवेट स्कूल से कि आप आओ, आपके पास कोई इनोवेटिव आइडिया है तो उसे सामने रखो। स्टूडेंट्स को दस हज़ार रुपये का अवार्ड भी दिया जाता है जो उनके बैंक अकाउंट में सीधे जाता है इंसेंटिवाइज करने के लिए। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल बुजुर्गों की बात देश के साथ इनिशिएटिव या प्रोग्राम के बारे में है। अभी इसे यूनियन मिनिस्टर ऑफ कल्चर के द्वारा लॉन्च किया गया है। सिमिलरली एक एग्जीबिशन भी हुआ एक किताब के ऊपर जो गीत गोविंद के ऊपर लिखी गई है। ये किताब गीत गोविंद की नहीं की जा रही है, गीत गोविंद के ऊपर लिखी गई एक दूसरी किताब का एग्जीबिशन हुआ है। उस किताब का नाम है गीत गोविंद जयदेव्स डिवाइन ओडिसी, और इस किताब को लिखा है डॉक्टर उत्पल के बनर्जी ने। गीत गोविंद के बारे में भी बात कर लेंगे जिसके ऊपर ये किताब बेस्ड है। बाकी जो प्रोग्राम है उसमें यह है कि जो 95 इयर्स ओल्ड लोग हैं जिन्होंने आज़ादी के पहले कम से कम 18 साल बिताए हैं भारत में, उनसे जो यंगस्टर्स हैं उनको जोड़ा जाए। गीत गोविंद की बात करते हैं जिसके ऊपर इनकी डॉक्टर उत्पल के बनर्जी की किताब बेस्ड है। तो गीत गोविंद ट्वेल्थ सेंचुरी के एक पोएट थे जयदेव, उनकी रचना है। लक्ष्मण सेन जो बंगाल के राजा हुआ करते थे, उनके कोर्ट में कई सारे पोएट थे, उनमें से एक ये भी थे। ये एक लिरिकल पोएम है जो भगवान श्री कृष्ण की और राधा जी की लव स्टोरी या लव स्पोर्ट पर बेस्ड है। जो गीत गोविंद है इसमें 12 चैप्टर्स हैं। फर्दर 24 सॉन्ग्स हैं, हर सॉन्ग में 8 कपलेट हैं जिन्हें अष्टपदी कहा जाता है। तो ये तो आपने समझ लिया। रिविजन देख लीजिए, फ्रेजाइल एक्स सिंड्रोम ये तो सही है। Asian development bank Shanghai China में इसका हेडक्वार्टर है, ये तो देखिए गलत है, बिकॉज इसका जो हेडक्वार्टर है वो मैंने आपको बताया था that is in Philippines Manila, तो ये वाला गलत हो गया। ये VG Goswami committee digital payment के लिए नहीं है, ड्रग्स एंड कॉस्मेटिक्स और जो मेडिकल डिवाइसेस हैं उनके लिए है। बाकी इंस्पायर अवार्ड मानक ये वाला तो सही है। सेशन की PDF ONLYIAS के TELEGRAM Channel पे मिलेगी, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। आज के सेशन में बस इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।